हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू LICL ओनलाइन इस्टडी टोटरियन आज है 27 जून और 27 जून से चितने भी इंपोर्टेंट क्वेशन बन सकते हैं उनको हम डिस्कस करेंगे और हर क्वेशन से रिलेटिट इंपोर्टेंट फैक्ट भी जानेंगे तो ध्यान से देखिए इस वीडियो को क्वेशन नमबर वन है किस राज सरकार ने मुक्यमांतरी मात्र पुष्टी उपहार यूजना का शुवारम किया है चार ओप्शन दिये गए हैं ओप्शन नमबर A है तिरपुरा बी ओप्शन है माड़िपूर, सी ओप्शन है मिजोरम, डी ओप्शन है इनमें से कोई नहीं तो सही आंसर होगा यहाँ पे ओप्शन नमबर A तिरपुरा आई जानते हैं कुछ एक्षा फैट की बारे में यह यूजना प्रिष्ट फेटिंग कराने वाली महलाओं और प्रेगनेंट महलाओं हैं जो उनके लिए शुरू की गई है इस यूजना के अंतरगत ऐसी महलाओं को पॉस्टिक आहार की किट प्रतान करेगी तिरपुरा सरकार जानते हैं तिरपुरा की बारे में तिरपुरा की राजधानी है अगरतला मुख्यमांतरी है विपलो कुमार देव राजपाल है रमीर्ष बैस दिखिए अभी हाली में तिरपुरा सरकार ने एक टू खेलो एक टू पढ़ो योजना की भी सुरूआत की है यह मैंने आप लो A है हरियाडा, option number B है ओडिशा, option number C है मिजूरम, option number D है राजिस्थान, तो सही आंसर होगा यहाँ पर option number A हरियाडा, जानते हैं इसके बारे में हरियाडा राजिसरकायनिक COVID-19 महावारी के दौरान, दूरस्त सिक्षा कारिकरम के तहट स्कूल जाने वाले छातरों को सिक्षा प चनल बिना किसी भुकतान के जियो प्लेटफॉरम पर उपलब्ध होंगे, अगला question देखते हैं, question number 3 है, किस भारती राज ने इपंचायत पुरशकार 2020 जीता है, चार ओप्सन दिये गए हैं, option number A हरियाडा, B ओप्सन है बिहार, C ओप्सन है हिमांचल प्रदिस, D ओप्सन है इपंचायत पुरुशकार 2020 का प्रथम पुरुशकार जीता है, देखी राज की सभी 3226 पंचायतों में इंटेनेट शुविदा प्रदान की गई है, और यहां की लोग बिभिन प्रकार के ऑनलाइन सेवाओं का उपयोग कर सकते हैं, यह जो पुरुशकार है, यह केंद्री इन पंचायतों में परिवार रजिस्टर, जन्म अम्रत्यू, और बिभार के पंचीकर और जैसी बिभिन सेवाएं ऑनलाइन पंचीकरत हैं, जानते हैं हिमांचल प्रदेश की बारे में, हिमांचल प्रदेश की रजधानी हैं सिम्ला, मुक्यमंद्री हैं जैराम ठाकुर, राज जिपाल हैं, बंडारू दत्ता, अगला क्वेशन देखते हैं, क्वेशन नमबर फोर है, आई एम एप ने बित वर्स दो हजार एक्किस में भारत की अर्थिवेबस्था, कितने प्रतिशत गिरने का अनुमान लगाया है, तो चार आप्शन दिये गए हैं, आप्शन नमबर A है, 4.5%, B ओप्शन है, 3.1%, C ओप्शन है, 2.9%, D ओप्शन है, इन में से कोई नहीं, तो सही आंसर होगा, ओप्शन नमबर A, 4.5%, जानते हैं इसके बारे में, देखें, IMF, IMF का फुल फॉर्म होता है, International Monetary Fund, हिंदी में कह सकते हैं, आंतर राष्टी, मुद्राकोस, देखें, IMF एक आंतर राष्टी संस्ता है, जो अपने सदस देशों को, या सदस देशों की वैसिविक आर्थिक इस्तिती पर नजर रखने का काम करती है, यह अपने सदस देशों को आर्थिक और तक्नीकी सहता भी प्रदान करती है, IMF की स्थापना हुई थी 1945 में, इसके जो मैनेजिंग डिरेक्टर है, शौट में कहेंगे MD, वो है क्रिश्टलीना जरजीवा, मुख्य आर्तिक सलहाकार है, गीता गोफी नाथन, यह जो गीता गोफी नाथन है, यह भारती मूल से है, और IMF का मुख्याले है वाशिंग अटन DC में, आगड़ा क्वेशन देखते हैं, क्वेशन नमबर 5 है, FATF ने किस देज को अपनी ग्रे सूची में बनाए रखने का पैसला किया है, तो चार ओप्सन दिये गए है, ओप्सन नमबर A है इराग, B ओप्सन है इरान, C ओप्सन है पाकिस्तान, D ओप्स फूल फॉर्म होता है, Financial Action Task Force, इसकी जो स्थापना होई थी, वो 1989 में होई थी, FATF का मुख्याला है, पेरिस, पेरिस जो है वो फ्रांस की राजधानी है, देखें, ग्रे सूची में उन देसों को रखा जाता है, जो टेरर फंडिंग को रोक पाने में आसमर्थ होते हैं, और इसमें पाकिस्तान का नाम रखा गया है, तो जानते हैं पाकिस्तान की बारे में, पाकिस्तान की राजधानी है इसलामाबाद, PM है यहां के इमरान खान, और प्रेसिटेंट है आरिफ अलवी, अगला क्वेशन देखते हैं, क्वेशन नमर् 6 है, हाली में आत्म निर्भर उत option है नरेंद्र मोदी C option है आनंदी वेन पटेल D option है इन में से कोई नहीं तो यहां पे सही आंसर बताना है तो सही आंसर होगा option number B नरेंद्र मोदी जानते हैं कुछ extra Parachate hvis इस्वाराईक जो प्रवाशी स्रमिक बापस उत्तर प्रिदेस लौट आए हैं कोई when Shark 5N के चलते के उनको रोजगार के अव्चर प्रदान करेंगी कि ही सरकार इस भीहान के तेट फीए तो यह उट्तर तो उत्तर् प्रदेश के बरे में जानते हैं उत्तर् प्रधेश की राजधानी है लखनौ मुक्ह मंत्री है योगी आदिधनार राजपाल ऐननदी विन पटे उत्तर् प्रदेश में और योजना शुरू कि गई हैं जैसे बालस्रमी की उजना इसना एक ज़िए गाया हैं एक होगा जो हमारे हैं की रोड या फिर जिनको हम कहले हाइवे हैं उनके चारो तरफ या दोनों तरफ और सदी बाले पेड लगाए जाएंगी जिसे नीम हुआ या फिर तुलसी का पेड हुआ यह सारे मनेरेगा में सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला राज भी उत्तर प्रदेश बना है अगला क्वेशन देखते हैं क्वेशन नमबर सेविन है हाली में MCC का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है DC means Marylbun Cricket Club इसका नया जो अध्यक्ष ङै वो किसे बनाया गया है तो Option दियेगे है Option नमबर A है Saar Tailor B Option ہے Claire Conor C Option ए Alice Perry D Option है इन मने से कोई नहीं तो यहां पर सही आंसर होगा Option नमबर B क्लियर कोनोर जानते हैं इसके बारे में देखिए MCC के जो नॉन ब्रिटिस अध्यच थे वो थे कुमार संकारा और इन्होंने ही क्लियर कोनोर को सपद दिलाई है मुख्याल है लंदन में है इस्थापना हुई थी 1787 में अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नमबर एट है हाली में नेविगेटिंग दा न्यू नॉर्मल अभियान का सुभारम किस ने किया है चार ओप्षन दिए गये हैं ओप्षन नमबर ए है क्रसी मंत्राले बी ओप्षन है नीती आयोग सी ओप्षन है बित्म मंत्राले डी ओप्षन है इन में से कोई नहीं तो सही आंसर बताना है, सही आंसर होगा है इसका option number B, नीती आयोग देखिए इसके बारे में जान लेते हैं, ये एक नया ब्योहार परिवर्तन अभ्यान है इसके अंतरगत सभी लोगों को कुछ बातों का ध्यान देना और उनका अनुस्तरण करना होगा जैसे मास्क पहनना और दो गच की दूरी बनाए रखना और हातों को अच्छी तरह से सफाई करना और पब्लिक प्लेस में ना थोकना ये चार बाते हैं, इनको फॉलो करना होगा सभी व्यक्तियों को और इसको नीती आयोग ने Bill Gates and Belinda Gates Foundation and Other Foundation के साथ मिलका शुरू किया है का गठन एक जिन्वरी 2015 को हुआ था, इसका जो पूरवर्ती नाम है, उसका नाम है योजना आयोग, जो पहले भी चला था, 2015 में इसका नाम बदलके नीती आयोग कर दिया गया, मुख्याले है नीती आयोग का नई दिल्ली में, अध्यक्षे नरेंद्र मोदी, उपाध्यक् विध्याले कहां खोला गया, चार ओप्षन दिये गए है, ओप्षन नमबर A है अमेरिका में, B ओप्षन है, रूस में, C ओप्षन है जापान में, D ओप्षन है, शिंगापुर में, तो सही आंसर है यहाँ पर, ओप्षन नमबर A अमेरिका में, देखिए भारत के बाहर स्वामी बिवेकानंद के नाम पर रखा गया है, बिवेकानंद विश्व बिद्याल है, इसको शौर्ट में वायू भी कह सकते हैं, अगला क्वेशन देखते हैं, क्वेशन नमबर 10 है, गलवान घाटी की घटना के बाद, रूस, भारत और चीन के बीच, आयोजित, त्रिप अप्शन है, जानल बेखपिन रावत, डी अप्शन है, नरेंद्र मोदी, तो सही आंसर हुआ यहाँ पर, ऑप्शन नमबर B, सुप्रमणयम जैसंकर, सुप्रमणयम जैसंकर है, यह हमारे भारत के विदे समंत्री है, और जो next question है, वो मैंने आप लोगों के लिए रखा हु को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, अगर आप लोगों ने वीडियो देखा होगा, तो इसका आंसर सही ही आएगा, तो यह था आज का हमारा करेंट अफ्टेर का वीडियो, अगर आप लोगों को पसंद आए और उप्योगी जाबित हो, तो प्लीज वीडियो को ल हुले, थैंक यू